हेलो दोस्तों, आप सभी लोग यदि Unacademy का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो आज ही डाउनलोड कर लें। और यदि आप लोग फ्री में पढ़ना चाहते हैं तो जितने भी कोर्स आपके लॉक हैं वो सारे अनलॉक हो जाएंगे यदि आप कोड NITIN यूज करते हैं। यदि आप Subscription चाहते हैं या आप प्लस कोर्स चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, प्लस कोर्स परचेज करना होगा, जो कि आपको वन ईयर टू ईयर का Subscription दे रखा है। वन ईयर टू ईयर के Subscription में आपको दस परसेंट का डिस्काउंट भी मिल सकता है दोस्तों, यदि आप रेफरल कोड NITIN यूज करते हैं। वैसे आप लोगों का जो ये कोर्स प्राइस है बहुत ही बहुत ही बहुत ही चीपेस्ट है, क्योंकि इतने में तो भाई मार्केट में आप लोग बुक खरीद पाते हैं, इतने में तो आपको वीडियो क्लासेस, आपको पीडीएफ, आपको बुक्स के सारे जो नोट्स हैं वो एक सिंगल Video में मिल जाते हैं। तो दोस्तों इसे आज ही परचेज करें। हेलो दोस्तों,
तो बच्चों आप सभी का स्वागत है हमारे official YouTube channel lets crack SSC and railway exam में। तो आरआरबी ग्रुप डी के एग्जाम के बारे में आज बात करेंगे, इसका एग्जाम कब होना है, ठीक है। आप लोग इस Video के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूंगा कि एग्जाम की डेट क्या हो सकती है, किस महीने से एग्जाम स्टार्ट हो सकते हैं। तो आप सभी लोग जुड़े रहिए, आपको बहुत सारी चीजें यहाँ क्लियर हो जाएंगी। बहुत सारे स्टूडेंट के मैसेज आए कि सर डाउट है एग्जाम कब होगा, कैसे होगा, तो उन सारी चीजों को मैं यहाँ पे विस्तृत तरीके से और आपको अच्छी तरीके से बताऊंगा कि एग्जाम कब होने की पॉसिबिलिटी है। एक्यूरेट डेट आएगी कि हाँ इसी दिन से एग्जाम स्टार्ट होगा। आप लोग बस देखते रहिए। सबसे पहले हमें आपको ये बताना है कि एग्जाम जब स्टार्ट हुआ था उससे पहले आपके नोटिफिकेशन में क्या-क्या चीजें मेंशन थी, उन चीजों को हम देख लेते हैं। जब आपका एग्जाम स्टार्ट हुआ था तो ये आपका देखो <clears throat> अप्रैल टू जून स्टार्ट होने के चांसेस थे, बट आपका जब शेड्यूल जो टेंटेटिव शेड्यूल था, जब आरआरबी ने नोटिफिकेशन निकाला था तो एक्चुअली जो टेंटेटिव शेड्यूल था वो अप्रैल, मई और जून, तीन महीने में किसी भी महीने में स्टार्ट होने की उम्मीद थी। अब भैया इसमें क्या है, क्राउड ज्यादा है, बट इससे पहले जो एग्जाम फिनिश कराना था वो फिनिश कराना था आरआरबी एनटीपीसी का। आरआरबी एनटीपीसी का भी एग्जाम फिनिश नहीं हुआ। आरआरबी एनटीपीसी का भी सिक्स फेज चल रहा है, इसके बाद आएगा सेवेंथ फेज, ठीक, छठवां फेज चल रहा है, इसके बाद आएगा सातवां फेज, फिर उसके बाद यह भी आपको ये चला जाएगा। मैं आपको बता दूं कि ये आपका पंद्रह अप्रैल तक चला जाएगा, ये आपका पंद्रह अप्रैल तक चला जाएगा सातवां फेज। फिर उसके बाद आपका जो सातवां फेज होने के बाद फिर आपका जो चीटिंग हुई, जो या चीटिंग कहीं हुई तो वहां पे कैंसिल हुआ एग्जाम, या किसी कारणवश से सिस्टम या कहीं सेंटर पे कोई प्रॉब्लम थी, तो वो एग्जाम भी अभी होने हैं। तो आपको पंद्रह अप्रैल के बाद वो भी एग्जाम होंगे, तो मोटा मोटा आपका पंद्रह अप्रैल पूरा फिनिश हो जाएगा आरआरबी एनटीपीसी के एग्जाम में। एनटीपीसी के एग्जाम में, एनटीपीसी के एग्जाम में आपका जो है पूरा का पूरा फिनिश हो जाएगा। तो जो आपका एग्जाम पॉसिबिलिटी कब है ग्रुप डी की, तो देखो जो इन्होंने टेंटेटिव डेट बताई थी, तो मैं आपको बता दूं कि ये आपका पूरा का पूरा चला जाएगा, ठीक है। अब अप्रैल के जाने के बाद देखो 15 अप्रैल के बाद तो ये चला जाएगा, करीब मई स्टार्टिंग तक चला जाएगा। फिर 15 दिन पहले आपको वो आएगा, एडमिट कार्ड आएगा। जब एडमिट कार्ड आएगा 15 के पहले, तो मेरे भाई एक बात बताओ, जो आपको मोटा मोटा समझ में आ रहा है कि यहाँ पे हमारा जो एग्जाम है आपका 25 मई से स्टार्ट होने से होने के पहले कोई पॉसिबिलिटी है ही नहीं, क्योंकि देखो 15 तक चलेगा सिक्स फेज, फिर इसके बाद सेवन फेज चलेगा। जब सेवन फेज के बाद जो चीटिंग वाले एग्जाम हुए वो तो अभी तो एक महीने या 25 दिन आज से एक महीने पूरा का पूरा ले जाएगा। तो अब ये समझ लो कि ये आपका 8 से 10 मई तक पहुंच जाएगा। जब 8 से 10 मई पहुंच जाएगा, 15 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड या लोकेशन बताएंगे, तो आपको 25 मई के स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। मतलब ये मैं कहना चाहता हूं कि एग्जाम आपका मई एंड में होगा या जून के फर्स्ट वीक पे होगा, या आपका जून के फर्स्ट वीक में होगा 1 टू 7 पे। तो एग्जाम इसी डेट में होने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है। तो आप लोग अपने माइंड मेकअप कर लो कि इस डेट में एग्जाम होने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है। लेकिन लेकिन यदि आपका कोविड का कहर नहीं रहता तब, यदि कोविड का कहर बहुत ज्यादा हो जाता है, जैसे किसी स्टेट में आपका लॉकडाउन लग गया, आप किसी स्टेट में नहीं लगा, तो एग्जाम तो ये आपका पूरा पैन इंडिया लेवल पे होता है, पूरे इंडिया पे होगा। तो आपका ये एग्जाम ऐसा तो है नहीं वहां नहीं कराते यहाँ करा लेते, फिर इनको पेपर अलग अलग सेट बनाने पड़ेंगे ना, तो सेट अलग अलग तो बनाने नहीं है भाई, सेट तो बन चुके हैं, तो एक ही सेट पे सबको होना है, तो फिर एक्सपेंस ज्यादा आएगा। तो इसलिए यदि कोविड के केसेस ज्यादा आते हैं या कोई प्रॉब्लम होती है तो डिले होने के और चांसेस है। मैं ये डेट तब बता रहा हूं जब कोविड का कहर नहीं होता है। वैसे एग्जाम हम लास्ट ईयर जाते हैं तो ऐसा ही था, एग्जाम कंडक्ट हो चुके थे, सावधानी के साथ एग्जाम हम लोगों ने कंडक्ट करा दिए थे। कई आयोग ने, एसएससी हो चाहे आपका और भी एग्जाम हो, उन्होंने एग्जाम कंडक्ट कराए थे। बट इसमें क्या है, क्राउड ज्यादा है, तो हो सकता है कि शायद डेटेज और बढ़ा दी जाए, जो 3 से 4 महीने, 5 से 6 महीने एग्जाम बढ़ा दें, एग्जाम टाइम पे करा दें। बट आप दिमाग में बैठा लो कि मई से पहले एग्जाम नहीं होना, मतलब मई के एंड या जून के स्टार्टिंग वीक पे आपका एग्जाम ये कंडक्ट होना है। तो आप सभी लोगों को बिल्कुल क्लियर हो गया ऐसा क्यों होना है, क्योंकि भैया देखो 6 फेज चल रहा है, 7 फेज अभी एग्जाम होगा, जो चीटिंग वीटिंग वाले हुए या जो आपके सेंटर में कैंसिल हुए एग्जाम, जिन चीटिंग सेंटर में हुआ था उनका कैंसिल हुआ, उनका होगा एग्जाम, फिर उन सब एग्जाम होने के बाद आपका ये एग्जाम होगा, तो इसलिए इतना टाइम लग सकता है, ये मेरा अनुमान है। और मेरे साथियों आपके पास पर्याप्त टाइम है, तो आप सभी लोग यदि यहाँ पे कोई कोर्स लेना चाहता है Unacademy का तो आप जरूर ले लें, क्योंकि यहाँ पे यदि कोड हमारा यूज करते हैं और आपको Unacademy एक बहुत बेहतरीन चीज लेके आया है कि आप यदि कोड ये यूज करते हैं तो आप कोई भी Subscription लेते हैं, परचेज जैसे वन ईयर का Unacademy Subscription लेते हैं तो अब आपको बारह महीने का, मतलब दो महीने, बारह महीने के साथ साथ दो महीने का फ्री Subscription मिलेगा, मतलब एक साल के साथ साथ मतलब चौदह महीने का आपको Subscription होगा। पैसे आपको जो रुपए आपको हैं, जो पेमेंट आपको है बारह महीने का देना पड़ेगा। तो आज ही आप लोग, ये लिमिटेड ऑफर है, आप शायद दो से तीन दिन के लिए, तो इसे आज ही आप लोग परचेज कर लें मेरे भाइयों। और आप लोग <clears throat> यदि जो प्राइस है, ये प्राइस जैसे आप ट्वेल्व मंथ का है, ये फोर्टीन मंथ के लिए हो रहा है, तो ये आपका देखो पैंसठ सौ रुपया का है। जब रेफरल कोड ये लगा देते हो तो आपको ये चीज पड़ जाती है कितनी, अट्ठावन सौ पचास में, ठीक है। तो आप लोग रेफरल कोड ये लगा के जरूर यूज इसे परचेस करें और अपना दो महीने का जो बेनिफिट है Unacademy प्रोवाइड करा रहा है आप उसे जरूर लें। और आप लोगों को सेशन कैसा लगा आप सभी लोग कमेंट करके बताएं, और आप लोग भी बता सकते हैं कि एग्जाम की डेट क्या हो सकती है, ठीक है। आप लोग भी अपना आइडिया बता सकते हैं, बट मेरा अनुमान यही है कि मई महीने में स्टार्ट होने की कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है, जून से ही स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। बहुत स्टार्ट करेंगे जल्दी तो मई पच्चीस मई से पहले एग्जाम होने की पॉसिबिलिटी नहीं है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच, जय हिंद।